हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी शेवरलेट बीट, और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ बिल्कुल अचानक बना रहा हूँ। इस वीडियो को ऐसा शूट करने का कुछ मेरा प्लान नहीं था, लेकिन मुझे लगा कि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है तो आप लोगों को दिखाना और बताना ज़रूरी है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये जो वीडियो है आपके इंजन से रिलेटेड है। कई बार आप लोग इंजन खुलवा देते हैं, इंजन बनवा देते हैं, देखते हैं कि गाड़ी के अंदर ब्लो बाई गैसेस जो है वो बाहर आ रही हैं, यानी कि बैक कंप्रेसर है, या फिर लगता है कि इंजन ऑयल गाड़ी खाने लगी, खाने लगी से मतलब कंज्यूम होने लगा, कम होने लगा, सर्विस के टाइम इंजन ऑयल कम हुआ, ब्लो बाई गैसेस आ रही हैं, तो दोनों सिम्टम्स मैच कर जाते हैं और लोग सोचते हैं कि हमको इंजन खोल देना चाहिए। लेकिन नहीं, इससे पहले भी एक स्टेप है, वो स्टेप मैं इस गाड़ी में कर रहा हूँ, वो आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। अब सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि मैंने इसका ऑयल ड्रेन किया, देख रहे हैं ऑयल ड्रेन किया मैंने। अब इसका जो ऑयल निकला कम निकला, जितना निकलना चाहिए था उससे कम था, यानी कि गाड़ी ने इंजन ऑयल कंज्यूम किया। और दूसरी चीज़, ब्लो बाई गैसेस भी मुझे यहाँ से मिल रही थी। अब मुझे ये लगता है कि engine overhaul करना पड़ेगा। फिर अब होगा इंजन का पूरा ओवरहॉल। ओवरहॉल से पहले भी बता रहा हूँ क्या होता है, डायरेक्ट इंजन को नहीं खोल देना, जितने भी पॉसिबल कॉजेज हैं उन चीज़ को देखना, क्योंकि बहुत बार मैंने ऐसे देखा है इंजन खोला तो मैकेनिक को पता चल जाता है कि साहब इसमें था तो कुछ नहीं, हमने खोल दिया, लेकिन अब क्या करें, करना ही पड़ेगा। लेकिन वो बोलेंगे नहीं किसी को, क्योंकि रीज़न कुछ और होता है। अब देखिए ब्लो बाई गैसेस आने का एक रीज़न जो इस गाड़ी के अंदर है और, और भी गाड़ियों में आता है, क्या होता है, यहाँ पे लगा होता है एक pcv filter, ये देख रहे हैं, जो ब्लो बाई गैसेस निकलती हैं उससे ऑयल को फिल्टर करता है, ऑयल सेपरेटर भी कहते हैं इसको, ऑयल को फिल्टर करके और फिर यहाँ से गैस को देता है एयर इंटेक में। अब कई बार जब ये फिल्टर चोक हो जाएगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपको ब्लो बाई गैसेस यहाँ से दिखने लगेंगे डिप गैस डिपस्टिक से। अब ब्लो बाई गैसेस दिखने लगी, लेकिन इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वही हो, इंजन खुलना भी हो सकता है, लेकिन ये भी पहले एक हो सकता है कि इसकी वजह से हो। तो इस बार मैंने अभी फिल्टर भी लिया है, फिल्टर भी चेंज करूंगा। अब आते हैं ऑयल कंज्यूम क्यों हो रहा है। देखिए ऑयल जो कंज्यूम होता है, एक तो इस वजह से होता है कि आपके रिंग डाउन हो गए, रिंग डाउन होने की वजह से कंबशन चैम्बर के अंदर ऑयल जल जा रहा है। अब जब ऑयल जल जाएगा तो जाहिर सी बात है जब आप ड्रेन करेंगे तो ऑयल कम निकलेगा, या फिर बीच में भी आपको टॉप अप करना पड़ेगा। तो आपको लगेगा गाड़ी ऑयल खाने लगी, मैकेनिक कहेगा साहब इंजन खोल दो। लेकिन ऑयल जाने की एक जगह और होती है, वो क्या होती है, ये देख रहे हैं आप, टर्बो चार्जर। टर्बो चार्जर हमारी गाड़ी को बूस्ट करता है, बूस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा आरपीएम पे घूमता है। अब उसको लुब्रिकेट करने के लिए इंजन ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। अब होता क्या है कि जब इंजन ऑयल यहाँ से जाता है इसको लुब्रिकेट करने के लिए और यहाँ से वापस आता है, यानी कंटिन्यू फ्लो होता रहता है।
अब इस बीच में अगर टर्बो के अंदर थोड़ी सी प्ले है या फिर माइनर सा बुश कटा हुआ है तो उस कंडीशन में क्या होगा, एयर के साथ मिल जाएगा, या तो जो ऑयल है वो एयर के साथ मिलके इंटरकूलर के थ्रू हमारे इंटेक में जाने लगेगा, राइट। या फिर अगर कहीं इस तरफ से लीक है तो क्या होगा, यहाँ से जाएगा एग्जॉस्ट, बहुत गर्म गैसेस होती हैं तो गर्मी से वो जलेगा और जल के आपको गाड़ी के अंदर वाइट स्मोक भी दिख रहा होगा। ये दो कॉजेज हुए। तो अब इसके लिए मैंने क्या किया, पहला जो सिम्टम था ब्लो बाई गैसेस को रोकना, उसके लिए मैं चेंज कर रहा हूँ PCV filter. Second, oil consume हो रहा है, ऑयल कंज्यूम होने के लिए मैंने ये लाइन खोली है, इंटरकूलर निकाला है, देख रहे हैं। और इंटरकूलर में एक मिनट मैं दिखाता हूँ आपको, ये फिल्टर खोला हुआ है मैंने, इंटरकूलर से ऑयल आ रहा है, देख रहे हैं, ये धीरे धीरे ऑयल यहाँ पे निकलता जाएगा। अभी मैं इसको निकालूंगा तो इसके अंदर से काफ़ी ऑयल निकलेगा, अभी इसको वॉश भी करूंगा पूरा। तो अब समझने की ज़रूरत यह है कि ऑयल का कम होना एक टर्बो का भी रीज़न हो सकता है, टर्बो से इंटरकूलर में जा रहा है, वहाँ पे कलेक्ट हो जा रहा है पूरा, तो फिर आप ये समझ रहे हैं साहब इंजन ने ऑयल कंज्यूम कर दिया। अब करना क्या होता है, सबसे पहले देखिए मैंने pcv filter को चेंज करना बता दिया। इसके बाद मैं इंटरकूलर को क्लीन करूंगा। टर्बो को ऐसा नहीं कि अभी खोल के चेंज कर दूंगा, टर्बो को चेंज नहीं करना है। मैं इस बार करने क्या वाला हूँ, इस बार मैंने इंजन ऑयल का ग्रेड चेंज किया है। इस बार मैंने, इससे पहले मैं क्या यूज़ कर रहा था, फाइव डब्ल्यू थर्टी, अभी मैंने क्या यूज़ कर रहा हूँ, टेन डब्ल्यू फोर्टी। थोड़ा सा मैंने ग्रेड चेंज किया और दूसरा मैंने इंटरकूलर को खोल दिया, इंटरकूलर को इस बार क्लीन करूंगा, टर्बो को चेंज नहीं करूंगा। अभी दो तीन हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल जाएगी, उसके बाद फिर से दोबारा इंटरकूलर को खोलूंगा, चेक करूंगा ऑयल की क्वांटिटी कितनी आई है। अब अगर ऑयल की क्वांटिटी उतनी होगी जितना कि वो कंज्यूम कर रही है तो फिर मैं श्योर हो जाऊंगा कि ये टर्बो में प्रॉब्लम है, टर्बो की कोर वगैरह जो भी होगी वो उसको हम चेंज करेंगे। और अगर इंटरकूलर में ऑयल नहीं मिलता है और यहाँ से भी ऑयल नहीं और उसके बाद भी हमारा इंजन ऑयल कंज्यूम हो रहा है, तो उस केस में हम श्योर होंगे कि हमारे जो रिंग है वो थोड़े डाउन हो गए हैं। तो फिर भी मैं इंजन को नहीं खोलने का सोच रहा हूँ। क्यों? क्योंकि इंजन खोल देना कहने में आसान लगता है, लेकिन इंजन को खोलने के बाद एक तरह से दोबारा वो ताकत आ नहीं पाती गाड़ी में। कितनी भी आप कोशिश कर लीजिए, कितना भी बड़े से बड़ा मैकेनिक क्यों ना हो, कंपनी जैसी जो पावर थी जो निकल के आई थी वो नहीं आ सकती। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि इंजन ज़्यादा से ज़्यादा टाइम सील्ड रहे, मतलब उसको जितना आप यूज़ कर सकते हैं उतना यूज़ कर लीजिए पूरा, फिर उसके बाद ही इंजन को खोलिए। तो अभी मैं इसको यूज़ करूँगा और जो एक मन में डाउट है कि अगर रिंग की वजह से थोड़ा बहुत भी ऑयल कंजम्पशन होगा तो वो मेरा जब ये ग्रेड में चेंज कर दूंगा, थोड़ा सा इससे मोटा ऑयल है, इससे जो पहले डालते थे थोड़ा सा पतला था और बहुत हल्का सा मतलब डिफरेंस आ जाएगा समझ लीजिए। तो वो जो कंजम्पशन है, जो ऑयल कंज्यूम हो रहा है, वो वहाँ पे हो सकता है कि ख़त्म हो जाए। लेकिन इन सारे स्टेप को किए बिना इंजन को खोल देना मुझे नहीं लगता कि कोई समझदारी है। फिलहाल ये वीडियो एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए बनाई थी ताकि कभी इन फ्यूचर आपके साथ ऐसा हो तो इन सारे पॉइंट्स को चेक ज़रूर कीजिए। इनको चेक करने के बाद फिर अगर लगे तब इंजन का काम कराइए, और इंजन का काम कब कराना है वो मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। फिलहाल ये थी हमारी अनप्लान्ड वीडियो, जिस वीडियो का मैंने कुछ प्लान नहीं किया था, शूट करना नहीं था क्योंकि मैं इसकी सर्विस कर रहा था रूटीन, लेकिन करते करते भी वहाँ तक आ गया तो मुझे लगा कि ये चीज़ बता देनी चाहिए। वीडियोस के पीछे कोशिश यही है, मकसद यही है कि आप लोगों का जो लगने वाला मेंटेनेंस है उसको मैं रिड्यूस कर पाऊँ। फिलहाल वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और मन में कुछ सवाल आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। instagram पे भी अगर चाहें तो मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.